Hello guys, welcome back. आज हम लोग पॉपी प्ले टाइम चैप्टर 2 के सबसे क्रीपी कैरेक्टर Bunzo Bunny की स्टोरी को जानने वाले हैं एक कॉमिक के जरिए। ये कॉमिक कुछ दिन पहले मोब एंटरटेनमेंट चैनल के ट्विटर पेज पे डाला गया था एंड मेरे को इसके बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था जब तक मेरे पास एक दो कमेंट्स नहीं आते इस चीज को लेकर। तो जिन्होंने मेरे को कमेंट करके इस कॉमिक के बारे में बताया उन लोगों को thank you. और आप लोगों को भी कुछ अपडेट मिलता है किसी भी गेम से रिलेटेड तो आप लोग भी मेरे को बता सकते हो कमेंट बॉक्स में। तो चलते हैं यार, हम लोग उस कॉमिक को देख लेते हैं और जानते हैं बंजो की स्टोरी क्या थी। ओके, तो यहाँ पर कॉमिक में सबसे पहले हमारा Bunzo Bunny जो कि एक बकेट लेके खड़ा हुआ है। अब Bunzo Bunny जो हम लोगों ने पॉपी प्ले टाइम चैप्टर 2 में देखा है वो काफी ज्यादा क्रीपी था, बट यहाँ पर Bunzo Bunny काफी ज्यादा क्यूट है। आल्सो वो यहाँ पर काफी ज्यादा इनोसेंट सा भी दिख रहा है। Howdy friends, my name is Bunzo Bunny, I am on an egg hunt and I need your help to find the secret egg. Okay, तो यहाँ पर Bunzo Bunny कह रहा है कि उसको सीक्रेट एग्स ढूंढने के लिए हमारी हेल्प चाहिए। वो किसी एग हंट पे निकला हुआ है एंड उसके हाथ में एक बकेट भी है जिस पर कि बकी लिखा हुआ है और जिसकी आईज भी है। I don't know, हो सकता है कि ये भी पॉपी प्ले टाइम का ही कोई टॉय हो या फिर Bunzo Bunny का फ्रेंड हो सकता है ये। ओके, नेक्स्ट पिक्चर में वो बोलता है I think one of my pals might have a clue, वो should I ask. तो यहाँ पर तीन लोगों को दिखाया जाता है, पीजे पिलर और सामने बुक्सी बोट होता है, क्या नाम होता है उसका मेरे को यहाँ नाम ठीक से याद नहीं है। और यहाँ पर साइड में ब्रॉन the dinosaur भी है जिसकी की टेल हमको लोगों को नजर आ रही है। तो यहाँ पर Bunzo Bunny सोचता है कि वो एग्स के बारे में किससे पूछे और यहाँ पर पीजे पिलर एंड ब्रॉन तो ठीक है, बट सामने की तरफ बुक्सी बोट मेरे को कुछ क्रीपी सा लग रहा है क्योंकि उसकी आईज अंधेरे में से चमक रही है और वो अंधेरे में क्यों बैठा हुआ है I don't know. I ask Bron, he so tall he can probably see all the hidden spot. Okay, तो वो डिसाइड करता है कि वो ब्रॉन से हेल्प लेगा क्योंकि वो काफी ज्यादा बड़ा है और उसको सारे हिडन स्पॉट्स के बारे में पता भी होगा। How do Bron, have you seen any secret egg? Bucky and I are on a hunt. Okay, तो यहाँ पर वो ब्रॉन से पूछता है कि उसने किसी सीक्रेट एग को देखा है क्योंकि बकी और वो हंट पे निकले हुए हैं। Hi Bunzo, that sound like fun, I think I saw one hidden up on the catwalks in the game station. तो यहाँ पर वो बंजो को बताता है कि उसने यहाँ पर गेम स्टेशन में एक हिडन स्पॉट को देखा है। इसके बाद बंजो बोलता है did you hear that Bucky, let's go. Okay, इसके बाद वो जाता है गेम स्टेशन की तरफ एगी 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 सॉन्ग गाता हुआ। ओके, नेक्स्ट पिक्चर में यहाँ पर बंजो को कुछ महक आती है उस जगह से जहाँ पर हम लोगों ने मोमी को मारा था एंड बेसिकली जिस दरवाजे के नीचे से वो रोबोटिक हैंड आया था जो कि मोमी की आधी की बॉडी को अंदर ले गया था, उस जगह से बंजो को कुछ महक आती है। वो सूंघता है और बोलता है I smell an egg Bucky. को यहाँ से बेसिकली किसी अंडे की महक आने लगती है एंड इसके बाद वो बोलता है but Bron said to go to the game station, what should I do. तो बेसिकली वो कंफ्यूज है क्योंकि ब्रॉन ने कहा था कि उसको गेम स्टेशन जाना चाहिए बट इधर से उसको एक एग की महक आ रही है, तो क्या उसको इधर जाना चाहिए या नहीं। ओके, वो डिसाइड करता है कि वो इस जगह पर जाकर एग ढूंढेगा एंड वो अंदर घुस जाता है उस जगह पे। एंड नेक्स्ट पिक्चर में वो थोड़ा सा डरा हुआ है, वो बोलता है it's really dark, इधर काफी ज्यादा अंधेरा है। एंड नेक्स्ट पिक्चर में उसको एक एग नजर आ जाता है जिसके बाद वो बोलता है लुक देयर्स the egg. अब यहाँ पर बंजो थोड़ा सा खुश होता है क्योंकि फाइनली उसको एक एग नजर आ जाता है, but it's so high up. अब यहाँ पर बंजो काफी छोटा होता है और यहाँ पर एग काफी ऊंचे पे रखा हुआ होता है, तो बंजी थोड़ा सा कंफ्यूज होता है कि उसको नीचे कैसे लेके आएगा। How do I get the egg. अब इधर तुम लोग पिक्चर में देख सकते हो कि सामने की तरफ एक ग्रैब पैक पड़ा हुआ है एंड वो ग्रैब पैक को उठा लेता है। This grab pack should do the ट्रिक। वो ये कहकर इस ग्रैब पैक को यूज करता है उस अंडे को नीचे लाने के लिए। I got it. And वो एग को नीचे उतार लेता है। I wonder what's inside. तो यहाँ पर वो ये बोलता है एंड जैसे ही वो हाथ को खोलता है तो वो देखता है कि यहाँ पर जो एग है वो टूट चुका है। ओ शिट, यहाँ पर काफी ज्यादा बुरा होता है क्योंकि उसने ग्रैब पैक की मदद से एग को उतारा एंड ग्रैब पैक से वो जो अंडा होता है, वो एग होता है, वो टूट जाता है। एंड तुम लोग यहाँ पर देख सकते हो कि एक उसमें से एक बर्ड मतलब चूजा भी निकल जाता है। I mean ये काफी ज्यादा ही डिस्टर्बिंग सा है एंड ये देखने के बाद बंजो बहुत ज्यादा दुखी भी होगा I guess. Obviously यहाँ पर बंजो काफी ज्यादा दुखी होता है, वो काफी ज्यादा रोने लगता है इस चीज को देखकर और वो बोलता है don't worry little bird, I help you. वो ये कहकर आगे की तरफ उसको बचाने के लिए जाता है। वो कुछ करने की सोचता है, I don't know, but यहाँ पर उसका पैर किसी प्लैंक पे पड़ता है जो कि नीचे किसी गड्ढे पे लगा हुआ था या फिर I don't know क्या था, लेकिन उसमें वो गिर जाता है। जहाँ पर तुम लोग क्लियरली देख सकते हो वो नीचे गिरता हुआ नजर आ रहा है एंड वो किसी डार्क सी जगह पर जाकर नीचे गिर जाता है, किसी बेसमेंट टाइप। एंड जब उसकी आंखें खुलती है तो वो देखता है कि किसी अंधेरी सी जगह पे है। वो हेल्प चिल्लाता है बट कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। ओके, अब उसको 1 घंटा हो चुका है इस जगह पर। वो सोचता है शायद से कोई उसकी हेल्प करने के लिए आएगा, बट यहाँ पर कोई उसकी हेल्प करने के लिए नहीं आता क्योंकि यहाँ पर अब 12 घंटे हो चुके हैं एंड अभी तक कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए नहीं आया है। एंड उसी बेसमेंट में पड़े पड़े अब उसको एक दिन हो चुका है। एंड यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो कि उसको चोटें भी लगी हुई है क्योंकि नीचे ब्लड पड़ा हुआ है, यानी कि वो जब नीचे गिरा था तो शायद से उसको चोट भी लगी थी और उसके कपड़ों पे भी खून लगा हुआ है। एंड ये देखने में काफी ज्यादा ही सैड सा है क्योंकि बंजो बनी काफी ज्यादा इनोसेंट कैरेक्टर है इस गेम का। एंड ये धीरे धीरे काफी ज्यादा सैड स्टोरी बन चुकी है क्योंकि यहाँ पर बंजो बनी अब फंस चुका है बेसमेंट में एंड उसके लिए बुरा लग रहा है मेरे को काफी ज्यादा। अब ऐसे उसको 3 दिन हो जाते हैं बेसमेंट में एंड वो भूखा प्यासा यहाँ पर काफी ज्यादा बीमार सा हो चुका है। उसकी हालत तुम लोग देख सकते हो कितनी ज्यादा खराब हो चुकी है। अब यहाँ पर 8 डेज हो चुके हैं बट यहाँ पर काफी ज्यादा अजीब सी चीज हुई है इसके साथ। तुम लोग देख सकते हो यहाँ पर उसकी आंखें निकल चुकी है और शायद से उसका एक हाथ भी गायब है। अब पता नहीं क्या सीन है बट यहाँ पर मेरे को उसका एक हाथ नजर नहीं आ रहा है। 15 डेज हो चुके हैं, वो ऑब्वियसली मर चुका होगा अब तक। तो तुम लोग देख सकते हो उसके सर पे जो रुई थी वो रुई बाहर निकल चुकी है, वो टूट चुका है, उसकी एक आंख निकल चुकी है एंड वो काफी ज्यादा खराब हालत में है। ओके गाइस, तो यहाँ पर फाइनली इस वाली पिक्चर में हम लोग कुछ चीजें समझ सकते हैं। सबसे पहली चीज की कॉमिक किसने लिखी, तो ये कॉमिक बंजो ने ही लिखी थी। यहाँ पर तुम लोग देख सकते हो नीचे कुछ ड्रॉइंग्स पड़ी हुई हैं, तो मे भी हो सकता है कि बंजो ने ही ये अपनी स्टोरी लिखी हो मरने से पहले। बट यहाँ पर तुम लोग पिक्चर में देख सकते हो कि उसकी जो ना सर की रुई निकली हुई है एंड उसकी आंखें भी निकाल ली गई हैं और काफी ज्यादा बॉडी पार्ट्स उसके ऐसे निकाल लिए गए हैं। तो मे भी हो सकता है उसकी बॉडी पार्ट्स को निकाल लिया हो बाद में किसी ने और उसको किसी और टॉय में यूज किया हो। उसके दांत बढ़ चुके हैं, वो काफी ज्यादा देखने में क्रीपी लग रहा है, जैसे हम लोगों ने पॉपी प्ले टाइम चैप्टर 2 में देखा था वो बिल्कुल वैसा बन चुका है, और जबकि वो काफी ज्यादा क्यूट हुआ करता था। खैर जो भी हो गाइस, ये काफी ज्यादा अजीब स्टोरी थी बंजो बनी की। बट अगर आप लोगों को आज की ये कॉमिक एक्सप्लेनेशन पसंद आई तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks for watching, bye bye and see you guys.